दोस्तों एक बार फिर आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल The duetube में। और दोस्तों आज हम आपके लिए एक और इंटरेस्टिंग वीडियो लेके आए हैं। दोस्तों क्या आप एक एसयूवी परचेज़ करने की प्लानिंग कर रहे हैं, बट आपको एक कन्फ्यूज़न हो रहा है कि कौन सी लूँ, कौन सी कंपनी की लूँ, फाइव सीटर लूँ या सेवन सीटर लूँ। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको क्लियर कर देंगे कि आपके बजट में आपके लिए सबसे बेस्ट एसयूवी कौन सी है। तो आज की वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। स्टार्ट करते हैं नंबर वन से। तो वन पे आ जाती है निसान मैग्नाइट। दोस्तों निसान मैग्नाइट एक कॉम्पैक्ट फाइव सीटर एसयूवी है जो कि अपने सेगमेंट में नंबर वन मानी जाती है। बात करें इसमें मिलने वाले इंजन की, तो इसमें आपको मिलता है 1.0 लीटर का टर्बोचार्ज्ड पेट्रोल इंजन जो जनरेट करता है अट्ठानबे पॉइंट तिरसठ बी एच पी की पावर और साथ में देते हैं एक सौ बावन एन एम का टॉर्क। वहीं आपको इसमें मैनुअल और ऑटोमेटिक दो ट्रांसमिशन देखने को मिल जाते हैं। कैपेस प्राइस की बात करें तो इसकी प्राइस स्टार्ट होती है छः लाख सैंतीस हज़ार से और हो जाती है ग्यारह लाख तैंतीस हज़ार तक। सेकंड नंबर पर आ जाती है दोस्तों Renault Kiger. Renault Kiger Nissan Magnite को सीधे कम्पीट करती है। दोस्तों इस गाड़ी में भी आपको 1.0 लीटर का टर्बोचार्ज्ड पेट्रोल इंजन देखने को मिलता है जो जनरेट करता है अट्ठानबे पॉइंट तिरसठ बी एच पी की पावर और साथ में देता है एक सौ बावन एन एम का टॉर्क। वहीं इसमें भी आपको मैनुअल और ऑटोमेटिक दो ट्रांसमिशन अवेलेबल हैं। ये गाड़ी भी आपको फाइव सीटर में मिलती है। प्राइस की बात करें तो इसकी प्राइस स्टार्ट होती है छः लाख तैंतालीस हज़ार से और हो जाती है ग्यारह लाख बासठ हज़ार तक। थर्ड नंबर पर आ जाती है दोस्तों मारुति सुजुकी vitara brezza. इसमें आपको मिल जाता है 1.5 लीटर के सीरीज पेट्रोल इंजन जो जनरेट करता है 103 bhp की पावर और साथ में देते हैं एक सौ अड़तीस एन एम का टॉर्क। वहीं इसमें भी आपको मैनुअल और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन देखने को मिल जाता है। फिलहाल ये गाड़ी फाइव सीटर ऑप्शन में अवेलेबल है, बट कंपनी जल्द इसका सेवन सीटर वर्जन लाने वाली है। प्राइस की बात करें तो इसकी प्राइस स्टार्ट होती है आठ लाख पैंसठ हज़ार से और वो जाती है तेरह लाख तीस हज़ार तक। फोर्थ नंबर पर आ जाती है दोस्तों टाटा Nexon. बात करें इसके इंजन की तो ये आपको दो इंजन ऑप्शन में अवेलेबल है, एक 1.2 लीटर टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन और दूसरा 1.5 लीटर टर्बोचार्ज डीजल इंजन। इसका पेट्रोल वेरिएंट जनरेट करता है एक सौ अठारह बी एच पी की पावर और साथ में देता है एक सौ सत्तर एन एम का टॉर्क। वहीं इसका डीजल वेरिएंट जनरेट करता है एक सौ आठ बी एच पी की पावर और साथ में देता है दो सौ साठ एन एम का टॉर्क। ट्रांसमिशन की बात करें तो ये गाड़ी आपको manual, automatic with sports mode के साथ अवेलेबल है। कैपेसिटी की बात करें तो ये गाड़ी फाइव सीटर में अवेलेबल है। प्राइस की बात करें तो इसकी पेट्रोल वेरिएंट की प्राइस स्टार्ट होती है आठ लाख अट्ठाईस हज़ार से और वो जाती है तेरह लाख छियासी हज़ार तक। वहीं इसके डीजल वेरिएंट की प्राइस स्टार्ट होती है नौ लाख अठहत्तर हज़ार से और वो जाती है पंद्रह लाख उनचालीस हज़ार तक। फिफ्थ पोजीशन आ जाती है Hyundai Venue। इसमें भी आपको दो इंजन ऑप्शन अवेलेबल हैं, एक पेट्रोल और डीजल। पेट्रोल इसका दो लीटर में अवेलेबल है, 1.0 लीटर और 1.2 लीटर। वहीं इसका डीजल 1.5 लीटर में अवेलेबल है। पेट्रोल की बात करें तो वो जनरेट करता है बयासी बी एच पी की पावर और साथ में देता है एक सौ चौदह एन एम का टॉर्क। वहीं इसका डीजल वेरिएंट जनरेट करता है निन्यानबे बी एच पी की पावर और साथ में देता है दो सौ चालीस एन एम का टॉर्क। ट्रांसमिशन की बात करें तो इसमें आपको मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों ही ट्रांसमिशन देखने को मिल जाते हैं। ये गाड़ी भी आपको फाइव सीट्स में ही अवेलेबल है। प्राइस की बात करें तो इसकी पेट्रोल वेरिएंट की प्राइस स्टार्ट होती है सात लाख निन्यानवे हज़ार से और वो जाती है तेरह लाख छियासठ हज़ार तक।
वहीं इसके डीजल वेरिएंट की प्राइस स्टार्ट होती है दस लाख छियासी हज़ार से और हो जाती है तेरह लाख छियासठ हज़ार तक। सिक्स पोजीशन पर आ जाती है दोस्तों किया Sonet. बात करें इसमें मिलने वाले इंजन की तो ये आपको मिलता है 1.2 litre petrol, 1.0 litre petrol engine and 1.5 litre turbocharge diesel engine. बात करें इसके ट्रांसमिशन की तो ये आपको manual, automatic with sports mode के साथ अवेलेबल है। पेट्रोल जनरेट करता है एक सौ अट्ठारह बी एच पी की पावर और साथ में देता है एक सौ बहत्तर एन एम का टॉर्क। वहीं इसका डीजल वेरिएंट जनरेट करता है एक सौ तेरह बी एच पी की पावर और साथ में देता है दो सौ पचास एन एम का टॉर्क। ये गाड़ी भी अभी आपको फाइव सीट ऑप्शन में ही अवेलेबल है। प्राइस की बात करें तो इसका पेट्रोल वर्जन स्टार्ट होता है सात लाख नवासी हज़ार से और वो जाता है पंद्रह लाख बारह हज़ार तक। वहीं इसका डीजल वेरिएंट शुरू होता है नौ लाख पैंसठ हज़ार से और वो जाता है पंद्रह लाख पचास हज़ार तक। सेवन्थ पोजीशन पर आ जाती है दोस्तों Mahindra X U V three double O. बात करें इसके प्राइस, इसके इंजन की तो इसमें आपको ये आपको मिलती है 1.2 लीटर पेट्रोल टर्बोचार्ज इंजन और 1.5 लीटर टर्बोचार्ज डीजल इंजन। इसका पेट्रोल जन, वेरिएंट जनरेट करता है एक सौ नौ बी एच पी की पावर, साथ में देता है दो सौ दस एन एम का टॉर्क। वहीं इसका डीजल वेरिएंट जनरेट करता है एक सौ पंद्रह बी एच पी की पावर और साथ में देता है तीन सौ एन एम का टॉर्क। अब बात करें इसके ट्रांसमिशन की तो इसमें आपको सिक्स स्पीड मैनुअल और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन देखने को मिल जाते हैं। ये गाड़ी अभी फाइव सीटर ऑप्शन में अवेलेबल है। बात करें इसकी प्राइस की तो इसकी पेट्रोल वेरिएंट की प्राइस स्टार्ट होती है नौ लाख सोलह हज़ार से और वो जाती है चौदह लाख उनसठ हज़ार तक। वहीं इसका डीजल वेरिएंट की प्राइस स्टार्ट होती है दस लाख सैंतीस हज़ार से और वो जाती है पंद्रह लाख बावन हज़ार तक। एट्थ नंबर पर आ जाती है दोस्तों फोर्ड की इको स्पोर्ट। बात करें इसके इंजन की तो ये आपको 1.0 लीटर इको बूस्ट और 1.5 लीटर पेट्रोल और डीजल टर्बोचार्ज इंजन में अवेलेबल है। इसका पेट्रोल वेरिएंट जनरेट करता है एक सौ इक्कीस बी एच पी की पावर और साथ में देता है एक सौ उनचास एन एम का टॉर्क। वहीं इसका डीजल वेरिएंट जनरेट करता है निन्यानवे बी एच पी की पावर और साथ में देता है दो सौ पंद्रह एन एम का टॉर्क। ये गाड़ी आपको ऑटोमेटिक और मैनुअल दो ट्रांसमिशन ऑप्शन में अवेलेबल है। ये गाड़ी भी फाइव सीटर में ही आती है। बात करें इसकी प्राइस की तो इसको पेट्रोल वेरिएंट की प्राइस स्टार्ट होती है नौ लाख चौंतीस हज़ार से और वो जाती है तेरह लाख पंद्रह हज़ार तक। वहीं इसके डीजल वेरिएंट की प्राइस स्टार्ट होती है दस लाख चौदह हज़ार से और वो जाती है तेरह लाख इक्यावन हज़ार तक। नाइन्थ नंबर पर आ जाती है दोस्तों मारुति सुजुकी की एस क्रॉस। इस बात करें इसमें मिलने वाले इंजन की तो इसमें आपको मिलता है 1.5 लीटर का के फिफ्टीन बी पेट्रोल इंजन जो जनरेट करता है एक सौ तीन बी एच पी की पावर और साथ में देता है एक सौ अड़तीस एन एम का टॉर्क। वहीं बात करें इसकी ट्रांसमिशन की तो इसमें आपको मैनुअल और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन देखने को मिल जाता है। ये गाड़ी भी आपको फाइव सीटर ऑप्शन में ही अवेलेबल है। प्राइस की बात करें तो इसकी प्राइस स्टार्ट होती है नौ लाख बयालीस हज़ार से और वो जाती है चौदह लाख सत्रह हज़ार तक। टेंथ पोजीशन पर जाती है दोस्तों Hyundai की क्रेटा। बात करें इसके इंजन ऑप्शंस की तो ये आपको पेट्रोल और डीजल दो इंजन ऑप्शन में अवेलेबल है। इसका पेट्रोल वेरिएंट जनरेट करता है एक सौ अड़तीस बी एच पी की पावर और साथ में देता है दो सौ बयालीस एन एम का टॉर्क। वहीं इसका डीजल वेरिएंट जनरेट करता है एक सौ तेरह बी एच पी की पावर और साथ में देता है दो सौ पचास एन एम का टॉर्क। ट्रांसमिशन की बात करें तो गाड़ी में आपको manual, automatic, C V T and D C T transmission देखने को मिल जाता है। दोस्तों ये C V T, D C T automatic transmission की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। कैपेसिटी की बात करें तो ये गाड़ी भी आपको फाइव सीटर ऑप्शन में ही अवेलेबल है, बट इसका सेवन सीटर वर्जन यानी कि Hyundai Alcazar market में लॉन्च हो चुका है, जो कि लोगों को काफ़ी पसंद आ रहा है। तो प्राइस की बात करें तो इसकी पेट्रोल की प्राइस स्टार्ट होती है पेट्रोल वेरिएंट की ग्यारह लाख चौवन हज़ार से और वो जाती है बीस लाख छप्पन हज़ार तक। वहीं इसका डीजल वेरिएंट शुरू होता है बारह लाख सत्ताईस हज़ार से और वो जाता है बीस लाख पचास हज़ार तक। इलेवंथ नंबर पर आ जाती है दोस्तों किया Seltos. ये गाड़ी भी आपको पेट्रोल और डीजल दो इंजन ऑप्शन में अवेलेबल है। बात करें इसके पेट्रोल वेरिएंट की तो वो जनरेट करता है एक सौ तेरह बी एच पी की पावर और साथ में देता है एक सौ चौवालीस एन एम का टॉर्क। वहीं इसका डीजल वेरिएंट जनरेट करता है एक सौ तेरह बी एच पी की पावर और साथ में देता है दो सौ पचास एन एम का टॉर्क। ट्रांसमिशन की बात करें तो ये गाड़ी आपको मैनुअल, ऑटोमेटिक और सी वी टी और डी सी टी ट्रांसमिशन के साथ अवेलेबल है। कैपेसिटी की बात करें तो ये गाड़ी भी आपको फाइव सीटर ऑप्शन में ही अवेलेबल है। अब बात करें इसकी प्राइस की तो इसके पेट्रोल वेरिएंट की प्राइस स्टार्ट होती है नौ लाख छियानवे हज़ार से और वो जाती है सत्रह लाख पैंसठ हज़ार तक। वह इसके डीजल वेरिएंट की प्राइस शुरू होती है दस लाख छियालीस हज़ार से और वो जाती है सत्रह लाख छियासी हज़ार तक। ट्वेल्थ नंबर पर आ जाती है दोस्तों महिंद्रा की Bolero. इंजन की बात करें तो गाड़ी में आपको 1.5 लीटर का एम हवक 75 डीजल टर्बोचार्ज इंजन मिल जाता है, जो जनरेट करता है पिछहत्तर बी एच पी की पावर और साथ में देता है 210 एन एम का टॉर्क। वहीं ट्रांसमिशन आपको इसमें मैनुअल देखने को मिल जाता है। कैपेसिटी की बात करें तो महिंद्रा Bolero में आपको सेवन सीटर मिल जाती हैं। प्राइस की बात करें तो इसकी प्राइस स्टार्ट होती है नौ लाख पचानवे हज़ार से और वो जाती है ग्यारह लाख छः हज़ार तक। तो तेरहवें नंबर पर आ जाती है महिंद्रा की bolero neo. बात करें इसके इंजन की तो इसमें आपको मिलता है 1.5 लीटर का एम हवक 100 टर्बोचार्ज डीजल इंजन, जो जनरेट करता है 100 बी एच पी की पावर और साथ में देता है 260 एन एम का टॉर्क। वहीं इसमें मिलता है आपको मैनुअल ट्रांसमिशन। कैपेसिटी की बात करें तो bolero neo आती है सेवन सीटर ऑप्शन में। प्राइस की बात करें तो इसकी प्राइस शुरू होती है नौ लाख सतहत्तर हज़ार से और वो जाती है ग्यारह लाख अड़तालीस हज़ार तक। दोस्तों अगर आपको महिंद्रा Bolero और bolero neo का डिटेल कंपैरिजन देखना है तो आप वीडियो के आई बटन में क्लिक करके देख सकते हैं। चौदहवें नंबर पर आ जाती है दोस्तों टाटा की Harrier. इसमें आपको मिल जाता है 2.0 लीटर का टर्बोचार्ज डीजल इंजन, जो जनरेट करता है एक सौ अड़सठ बी एच पी की पावर और साथ में देता है 350 एन एम का टॉर्क। बात करें इसकी ट्रांसमिशन की तो गाड़ी ऑटोमेटिक और मैनुअल ट्रांसमिशन में अवेलेबल है। कैपेसिटी की बात करें तो गाड़ी में आपको फाइव सीट ही देखने को मिल जा मिलती हैं। प्राइस की बात करें तो इसकी प्राइस शुरू होती है सोलह लाख अस्सी हज़ार से और वो जाती है चौबीस लाख चौंसठ हज़ार तक। पंद्रहवें नंबर पर आ जाती है दोस्तों टाटा Safari. बात करें इसके इंजन की तो इस ये भी आपको मिलती है 2.0 लीटर टर्बोचार्ज डीजल इंजन के साथ, जो जनरेट करता है एक सौ अड़सठ बी एच पी की पावर और साथ में देता है 350 एन एम का टॉर्क। ट्रांसमिशन की बात करें तो गाड़ी मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों ही ट्रांसमिशन में आती है। कैपेसिटी की बात करें तो टाटा Safari आपको सेवन सीटर में अवेलेबल है। प्राइस शुरू होती है सत्रह लाख तिरपन हज़ार से और वो जाती है पच्चीस लाख सैंतीस हज़ार तक। सोलहवें नंबर पर आ जाती है दोस्तों Hyundai Alcazar यानी कि क्रेटा का सेवन सीटर वर्जन। बात करें इसके इंजन की तो ये गाड़ी आपको दो इंजन ऑप्शन में अवेलेबल है। पहला 2.0 लीटर पेट्रोल इंजन और दूसरा 1.5 लीटर डीजल इंजन, जो जन जो दोनों ही टर्बोचार्ज्ड हैं।
इसका पेट्रोल वेरिएंट जनरेट करता है एक सौ छप्पन बी एच पी की पावर और साथ में देता है एक सौ इक्यानबे एन एम का टॉर्क। वहीं इसका डीजल वेरिएंट जनरेट करता है एक सौ तेरह बी एच पी की पावर और साथ में देता है दो सौ पचास एन एम का टॉर्क। ट्रांसमिशन की बात करें तो Alcazar मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों ही ट्रांसमिशन में आती है। Alcazar सिक्स और सेवन सीटर दोनों ही ऑप्शन में अवेलेबल है। इसकी पेट्रोल वेरिएंट की प्राइस शुरू होती है उन्नीस लाख पंद्रह हज़ार से और वो जाती है तेईस लाख उनचालीस हज़ार तक। वहीं डीजल वेरिएंट की कीमत शुरू होती है उन्नीस लाख इक्कीस हज़ार से और वो जाती है तेईस लाख पैंतीस हज़ार तक। सत्रहवें नंबर पर आ जाती है दोस्तों महिंद्रा की स्कॉर्पियो। बात करें इसके इंजन की तो ये गाड़ी आपको 2.5 लीटर और 2.2 लीटर टर्बोचार्ज डीजल इंजन में अवेलेबल है, जो जनरेट करता है एक सौ सैंतीस बी एच पी की पावर और साथ में देता है तीन सौ उन्नीस एन एम का टॉर्क। ट्रांसमिशन की बात करें तो स्कॉर्पियो आपको मिलती है मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ। स्कॉर्पियो भी आपको सेवन सीटर ऑप्शन में ही अवेलेबल है। प्राइस की बात करें तो इसकी प्राइस शुरू होती है चौदह लाख पिचासी हज़ार से और वो जाती है बीस लाख पैंतालीस हज़ार तक। अट्ठारहवें नंबर पर आ जाती है दोस्तों मॉरिस गैरेजेस यानी एम जी की Hector. बात करें इसके इंजन की तो ये गाड़ी आपको 1.5 लीटर पेट्रोल, 1.5 लीटर हाइब्रिड पेट्रोल और 2.0 लीटर डीजल इंजन के साथ अवेलेबल है। पेट्रोल वेरिएंट जनरेट करता है एक सौ इकतालीस बी एच पी की पावर और साथ में देता है 250 एन एम का टॉर्क। वहीं डीजल वेरिएंट जनरेट करता है एक सौ अड़सठ बी एच पी की पावर और साथ में देता है 350 एन एम का टॉर्क। ट्रांसमिशन की बात करें तो Hector मैनुअल, CVT और डीसीटी ट्रांसमिशन के साथ आती है। कैपेसिटी की बात करें तो Hector फाइव सीटर में अवेलेबल है, बट इसका hector plus यानी कि इसका सेवन सीटर वर्जन भी मार्केट में आ चुका है। इसकी प्राइस शुरू होती है पेट्रोल की पंद्रह लाख तेरह हज़ार से और वो जाती है इक्कीस लाख पचपन हज़ार तक। वहीं इसके डीजल वेरिएंट की प्राइस शुरू होती है सोलह लाख अट्ठासी हज़ार से और वो जाती है बाईस लाख इकतीस हज़ार तक। उन्नीसवें नंबर पर आ जाती है दोस्तों एम जी की hector plus यानी कि Hector का सेवन सीटर वर्जन। बात करें इसके इंजन की, इसमें भी आपको 1.5 लीटर का पेट्रोल टर्बोचार्ज इंजन मिलता है, साथ में मिलता है 2.0 लीटर का diesel turbocharge engine. Petrol variant generate करता है एक सौ इकतालीस बी एच पी की पावर और साथ में देता है 250 एन एम का टॉर्क। डीजल वेरिएंट जनरेट करता है एक सौ अड़सठ बी एच पी की पावर और साथ में देता है 350 एन एम का टॉर्क। ट्रांसमिशन की बात करें तो hector plus भी मैनुअल और CVT और डीसीटी ट्रांसमिशन में अवेलेबल है, बट ये गाड़ी आती है सेवन सीटर ऑप्शन में। प्राइस की बात करें तो इसके पेट्रोल वेरिएंट की प्राइस शुरू होती है पंद्रह लाख इक्यासी हज़ार से और वो जाती है बाईस लाख सैंतालीस हज़ार तक। इसके डीजल वेरिएंट की प्राइस शुरू होती है सत्रह लाख अड़तीस हज़ार से और वो जाती है तेईस लाख सत्रह हज़ार तक। दोस्तों अब बात करते हैं बीसवीं नंबर की गाड़ी की यानी कि लास्ट गाड़ी की, जो है दोस्तों स्कोडा की कुशाक। बात करें दोस्तों इसके इंजन की तो ये गाड़ी आती है 1.0 लीटर पेट्रोल और 1.5 लीटर पेट्रोल इंजन के साथ, जो जनरेट करता है 148 bhp की पावर और साथ में देता है 250 एन एम का टॉर्क। ट्रांसमिशन की बात करें तो इसमें आपको मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों ही ट्रांसमिशन देखने को मिल जाते हैं। ये गाड़ी एक फाइव सीटर कॉम्पैक्ट SUV है। प्राइस की बात करें तो इसकी प्राइस शुरू होती है बारह लाख उन्नीस हज़ार से और वो जाती है बीस लाख तैंतालीस हज़ार तक।
तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी लाइक करके ज़रूर, अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। और आपको अब आपने कौन सी एसयूवी परचेज़ करने की प्लानिंग की है या आपके पास ऑलरेडी है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो दोस्तों thanks for watching my video, have a great day.